हे नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संजीव और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Sanju Pathshala. दोस्तों यहाँ पर जो हमारे पास डिवाइस है ये है Jio का Airfiber, जो कि 5G को सपोर्ट करता है, वाईफाई 6 को सपोर्ट करता है। साथ ही ये डुअल बैंड के साथ आता है, 2.4 गीगाहर्ट्ज़, 5 गीगाहर्ट्ज़। दो बैंड होते हैं, एक होता है 2.4 गीगाहर्ट्ज़, एक होता है 5 गीगाहर्ट्ज़। जो 5 गीगाहर्ट्ज़ होता है वो बहुत पावरफुल होता है और जो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ होता है वो उससे थोड़ा सा कम पावरफुल होता है। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम क्या होती है कि जो 5 गीगाहर्ट्ज़ जो होता है वो बहुत सारी डिवाइस में नहीं कनेक्ट होता है, लेकिन जो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ होता है वो नॉर्मल सब में कनेक्ट हो जाता है, चाहे आपका ओल्ड डिवाइस हो, चाहे न्यू डिवाइस हो, चाहे आपका कैसा भी डिवाइस हो, 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का जो बैंड है वो सभी में सपोर्ट कर जाता है। दोस्तों एक हमारे व्यूवर्स है, उन्होंने हमारे पास क्वेश्चन किया कि सर जो हमारे पास Airfiber है तो हमारे में 2.4 गीगाहर्ट्ज़ काम नहीं कर रहा है, सिर्फ 5 गीगाहर्ट्ज़ काम कर रहा है। तो दोस्तों इसी से रिलेटेड मैं आपको जानकारी दूंगा, साथ ही मैं आपको इससे और भी काफ़ी सवाल बताऊंगा। तो अगर आपके पास टाइम है और अगर आपके पास पेशेंस है तो आप हमारा वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि वीडियो हमारा थोड़ा सा लंबा होगा, क्योंकि इससे रिलेटेड मैं आपको बहुत सारी जानकारियाँ देने जा रहा हूँ। यहाँ पर जो हमारे पास Jio का Airfiber है ये अलग अलग प्लान्स के साथ आता है, अलग अलग स्पीड के साथ आता है। जैसे आप स्पीड लेंगे, जैसा आप प्लान्स लेंगे, वैसी आपको स्पीड मिलेगी। तो जो हमारे पास है ये 30 एमबी वाला है, तो इसमें आपको 30 एमबी जो एमबी होगी वो स्मॉल वाली होगी। अगर आप उसको भाग देंगे 8 से तो समथिंग 3.7 बन जाता है। और मैंने देखा है कि 3.7 ही आपको टॉप स्पीड मिलती है, उसके नीचे आपको भले चाहे मिले, लेकिन 3.7 ही आपको टॉप स्पीड मिलती है, उसके ऊपर जाता ही नहीं है, क्योंकि आपकी जो स्पीड है वो लॉक्ड है, तो इसलिए वो ऊपर नहीं जाती है, 3.7 एमबी की स्पीड जाती है। इसके अंदर जो आपको स्पीड देखने को मिलेगी वो आपको मिलेगी आपके प्लान्स के अकॉर्डिंग। पहली बात तो ये है। अब दोस्तों मेन मुद्दे पे आते हैं कि जो व्यूवर्स ने हमारे बताया है कि हमारे में 2.4 गीगाहर्ट्ज़ सपोर्ट नहीं कर रहा है, सिर्फ 5 गीगाहर्ट्ज़ सपोर्ट कर रहा है। तो दोस्तों उसके लिए आपको एक सोल्यूशन करना होगा। ये जो आपका जो Airfiber होता है, ठीक है, ये मेन बॉक्स होता है, ये आपके घर के अंदर इंस्टॉल होगा, ठीक है, यही आपका वाईफाई है, यही आपका सब कुछ है। तो इसके पीछे जब आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर एक बहुत नन्ही सी एक रीसेट की बटन होती है, ठीक है। इस रीसेट की बटन को आपको इसके अंदर कोई भी चीज़ आपको डाल के इस बटन को 15 से 20 सेकंड होल्ड करना होता है। जैसे मान लीजिए हमारे पास जैसे मान लीजिए हमारे पास ये कांटा है, तो कांटे की आपको पिन को इसके अंदर डालना है और 15 से 20 सेकंड आप इसको ऐसे ही करें। फिर उसके बाद यहाँ पर जो ये light दी गई है, light ये ब्लिंक होगी, जितना भी आपका जो डाटा होगा, जितना भी आपका पासवर्ड होगा वो दोबारा से रीसेट हो जाएगा। जैसे फ़ोन को हम लोग रिस्टोर करते हैं वैसे ही आपका ये वाईफाई restore. तो दोस्तों जैसे ही ये दोबारा से रिबूट होगा तो वो काम करना चालू कर देगा और उसके बाद फिर आपका नया पासवर्ड इसके पीछे जो यहाँ पर लिखा रहता है आपको इंटर करना है, इसको कनेक्ट कर लेना है। आपको नया पासवर्ड आपको इसकी के पीछे लिखा रहता है, दोस्तों इसी के पीछे आपको नया पासवर्ड लिखा रहता है, या फिर आप माई Jio में जाके अपना पासवर्ड को क्रिएट कर सकते हैं। तो ये दोस्तों आपको तब करना है जब आपका कोई भी तरीका काम ना करे। लेकिन अभी रुक जाइए, ज़रूरी नहीं है कि आपका सिर्फ इसी से प्रॉब्लम हो, हो सकता है कि आपका कुछ अंदर से भी प्रॉब्लम हो। तो मैं आपको वो अलग-अलग चीज़ें बता देता हूँ। इस Airfiber को तभी रीसेट करना हो जब आपके पास कोई भी विकल्प ना बचा हो। सबसे आखिरी विकल्प आपको रीसेट करना है, लेकिन इसके अलावा और भी विकल्प हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन इससे पहले इस बॉक्स को वहीं पर कनेक्ट करना होगा जहाँ से मैं उखाड़ के लाया हूँ, क्योंकि तभी इसमें वाईफाई चलेगा, तभी मैं आपको उसके अंदर के विकल्प बता सकता हूँ कि कौन-कौन से और तरीके हैं जिससे आप अपना वाईफाई सही कर सकते हैं और साथ ही जो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ है या जो 5 गीगाहर्ट्ज़ है उसको आप मैनेज कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको मैं तो दोस्तों इसको मैं वहीं पर कनेक्ट करके आता हूँ, फिर हमारा वाईफाई चालू होगा, फिर मैं आगे की आपको प्रोसेस बताता हूँ। लेकिन इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही हमारा जो यूट्यूब चैनल है वो ऑल सोशल नेटवर्क साइट्स पर अवेलेबल है। तो अगर आप विजिट करना चाहते हैं मेरे ऑल सोशल नेटवर्क साइट्स पर तो लिंक उनकी डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों मैंने Airfiber के ऊपर बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, प्लेलिस्ट भी मैंने बना दी है, तो वहां पर आप जाके अलग-अलग कैटेगरी के Airfiber वीडियो देख सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो ज़रूर लाइक करें। फिलहाल आगे कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले मैं इसको वहीं पर लगा के आता हूं जहां से मैं इसको उखाड़ के लाया हूं। अब दोस्तों दो तीन तरीके और होते हैं इस डिवाइस को रीसेट करने के लिए, साथ ही इसके अंदर जो एक्टिविटी हो रही है उनको देखने के लिए या उनको सुधार करने के लिए। तो सबसे पहले आपको आ, अपना वाईफाई चेक कर लेना है कि हमारा वाईफाई कनेक्ट है या नहीं कनेक्ट है। अगर हमारा वाईफाई कनेक्ट है तभी हम वो चीज़ें कर सकते हैं, अगर हमारा वाईफाई कनेक्ट नहीं है तब ये चीज़ें नहीं हो पाएंगी। तो जैसे ही हम अपना वाईफाई कनेक्ट करते हैं और उसके बाद Airfibre कनेक्ट हो चुका है।
तो देखिए हमारे में बाद आपको।
और जो हमारे व्यूवर्स बता रहे थे कि सर हमारे में 2.4 गीगाहर्ट्ज़ नहीं सपोर्ट करता है, 5 गीगाहर्ट्ज़ सपोर्ट करता है, तो देखिए 2.4 गीगाहर्ट्ज़ जो होता है वो लॉन्ग डिस्टेंस के लिए होता है और जो 5 गीगाहर्ट्ज़ होता है वो शॉर्ट डिस्टेंस के लिए। तो अगर आप डिवाइस के पास में है तो वहाँ पर आपका 5 गीगाहर्ट्ज़ ही सपोर्ट करेगा, जैसे हमारे में देख रहे होंगे, क्योंकि मैं डिवाइस के बिल्कुल पास में ही हूँ तो हमारे में ऑटोमेटिक ही ऑटोमेटिक ही 5 गीगाहर्ट्ज़ को सपोर्ट कर रहा है। साथ ही यहाँ पर आप अगर सिग्नल देखेंगे तो यहाँ पर एक्सीलेंट आ रहा है, लेकिन अगर जैसे ही हम इधर उधर जाएंगे तो यहाँ पर हमारा सिग्नल होगा वो भी हमारा वीक होने लगेगा। यहाँ पर जो ये फ्रिक्वेंसी आपको दिख रही है ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में चेंज हो जाएगी। चलिए ठीक है, यहाँ पर इसको ऐसे ही रहने देते हैं। इसके नीचे जैसे ही हम आएंगे तो आईपी एड्रेस हमें इसको जानने को मिलेगा। यहाँ पर अगर आप देख पा रहे होंगे तो ये आईपी एड्रेस है, गेट गेटवे है। तो आईपी एड्रेस जो होता है वो अलग होता है, जो गेटवे होता है वो अलग होता है, ठीक है। आईपी एड्रेस को आपको छोड़ देना है, जो यहाँ पर गेटवे है इसको आपको ऐसे इसके ऊपर टैप करना है। टैप करने के बाद इसको आपको कॉपी कर लेना है। अगर आपका कॉपी ना हो रहा हो तो आप उसको लिख लीजिए, ठीक है। और लिखने के बाद आपको सिंपल उसी आईपी एड्रेस को गूगल पे चले जाना है, या तो क्रोम पे या फिर कोई अदर ब्राउजर पे आपको जाके उसी आईपी एड्रेस को आपको सीधे पेस्ट कर देना है। पेस्ट कर देने के बाद आपको सर्च कर देना है। जैसे ही आप उस आईपी एड्रेस को सर्च करेंगे, यहाँ पर देखिए यहाँ पर देखिए साफ साफ लिख के आ गया है Jio air fibre home gateway welcome. तो जो पासवर्ड होता है, आईडी होगी एडमिन, इस यूजर आईडी के अंदर आपको एडमिन लिखना है और जो यहाँ पर पासवर्ड होगा वो अगर आपने कभी इससे पहले इस चीज़ को नहीं ट्राई किया है तो आपका पासवर्ड होगा Jio सेंट्रम, ठीक है। यहाँ पर आपको लिख देना है Jio सेंट्रम, उसके बाद आपको लॉगिन कर देना है। उसके बाद फिर आपका नया पासवर्ड बनाने को आएगा तो वहाँ से आपको पासवर्ड बना लेना, फिर से आपको लॉगिन कर लेना है। लेकिन दोस्तों इससे पहले भी मैं इसको कर चुका हूँ, तो हमारा जो यूजर आईडी है तो वो वही है और जो इसका पासवर्ड है तो मैंने यहाँ पर चेंज कर दिया, तो मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल देता हूँ। लेकिन आपको जो पासवर्ड डालना है वो डालना है ये, ठीक है। इस पासवर्ड को जैसे ही आप डालेंगे तो आपका पेज खुल जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं अपना पासवर्ड डाल लेता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही आप उस पासवर्ड को डालेंगे मैच कर जाएगा। मैच कर जाने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके से खुल जाता है। यहाँ पर सीपीयू के बारे में बताया गया है, मेमोरी के बारे में बताया गया है कि कितनी आपकी मेमोरी यूज है, कितनी आपकी मेमोरी फ्री है। साथ ही यहाँ पर जो आपका सिस्टम डिटेल्स है उसके बारे में भी आपकी जानकारी दी गई है। सिस्टम डिटेल्स के अंदर अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर देखिए दो बैंड हमारे कनेक्ट हैं, एक है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और साथ ही यहाँ पर 5 गीगाहर्ट्ज़। इसको आप रिफ्रेश कर लीजिए। सबसे पहले तो आप यहाँ पर चेक करिएगा कि आपके में ये दोनों बैंड काम कर रहे हैं या नहीं काम कर रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ से आपको चले जाना है ये थ्री डॉट पे। थ्री डॉट जाने के बाद आपको डिवाइस स्टेटस पे आपको जाना है। डिवाइस स्टेटस पे जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पर है वायरलेस इंफॉर्मेशन। तो वायरलेस इंफॉर्मेशन के अंदर आप जाएंगे तो यहाँ पर देखेंगे ऑपरेटिंग फ्रिक्वेंसी, ठीक है। यहाँ पर है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और ये जो चैनल है ये ऑटो पे लगा होना चाहिए, ठीक है। ऑटो पे यहाँ पर होगा तब ये ठीक है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर है 2.4 गीगाहर्ट्ज़। वहीं अगर आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर है 5 गीगाहर्ट्ज़ और ये चैनल भी ऑटो लगा है। ऑटो लगना, ऑटो चैनल्स का मतलब ये होता है कि जो भी आपका डिवाइस होगा वो ऑटोमेटिक ही ये कंपेयर कर लेगा और ऑटोमेटिक पेयर हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों फिर से आपको खोलना है ये थ्री डॉट, और थ्री डॉट खोलने के बाद यहाँ पर आपको एडमिनिस्ट्रेटर पे चले जाना है। उसके बाद यहाँ पर मेंटेनेंस पे आपको चले जाना है। जैसे ही आप मेंटेनेंस पे जाएंगे कुछ इस तरीके से आपको फर्मवेयर देखने को मिल जाएगा। फर्मवेयर अगर अपडेट ना हो तो उसको आप लेटेस्ट वर्जन पे अपडेट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पर आपको एक बैकअप की सेटिंग मिल जाती है, ठीक, बैकअप की आपको सेटिंग, और यहाँ पर आपको फास्ट रीसेट डिफ़ॉल्ट और यहाँ पर रिबूट का आपको ऑप्शन मिलेगा। अगर दोस्तों आपने सब कुछ कर लिया है तब भी आपका या तो इंटरनेट नहीं वर्क कर रहा है या फिर आपका जो ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ या 5 गीगाहर्ट्ज़ या वाईफाई से कोई भी रिलेटेड अगर आपकी चीज़ हो रही है तो यहाँ पर आप रिबूट ना करके फैक्ट्री रीसेट डिफ़ॉल्ट, इसका मतलब ये है कि जैसा आपका कंपनी से बॉक्स आया था बिल्कुल डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे जो कंपनी वाले सेटिंग देते हैं उसी सेटिंग पे आपका ये हो जाएगा। रिबूट अगर आप करेंगे तो रिबूट का मतलब है दोबारा से ऑफ होगा, ऑन हो जाएगा, इससे कोई फ़ायदा नहीं है। तो आपको इस चीज़ को करना है, ठीक है, फैक्ट्री रीसेट आपको करना है, लेकिन आप ये तभी करें जब आपका कोई भी तरीका वर्क ना करे। तो दोस्तों इतनी चीज़ें आपको कर लेनी है और एक दो चीज़ें मैं आपको इस इसी के अंदर और बता देता हूँ, फिर मैं आपको अदर चीज़ें बताऊँगा कि क्या-क्या चीज़ें आप कर सकते हैं जिससे आपका ये वर्क कर सके।
और दोस्तों एक चीज़ आप और यहाँ पर देख लीजिएगा, नेटवर्क के अंदर आपको जाना है। नेटवर्क के अंदर जाने के बाद आपको वायरलेस इसके अंदर आपको चले जाना है। जैसे ही आप वायरलेस के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर देखिए क्या आपकी सभी ब्लूटिक्स हैं या नहीं है। यहाँ पर जो air fibre लिखा है, यहाँ पर सिक्योरिटी जो लिखी है तो वी पी ए टू यहाँ पर जो है, और यहाँ पर वी पी ए टू और यहाँ पर वी पी ए थ्री। यहाँ पर फ़िलहाल तो हमारा ये टू पर ही है कनेक्ट, और अगर आप चाहें टू पर आपका अगर कनेक्ट है, ठीक है, और चाहें तो आप इसको एक बार थ्री पर भी कनेक्ट कर सकते हैं। थ्री पर आपको कनेक्ट कर देने के बाद इसको आपको सेव कर देना है। तो इसको आप ट्राई करके देखिएगा, अगर हो जाता है तो ठीक है, अदरवाइज फैक्ट्री रीसेट का और जो मैंने उस air fibre के पीछे जो एक पॉइंट है रीसेट वाला बटन, उसको मैंने आपको बताया, वो सबसे आखिरी में आपको यही करना है। तो दोस्तों ये तो है कुछ इसमें बेसिक सेटिंग, इसको आप कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको कुछ सेटिंग्स और बता देता हूँ। उसके लिए आपको चले जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको Jio होम को डाउनलोड कर लेना है। Jio होम को जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे, रजिस्टर्ड कर लें। यहाँ पर आपको जाना होगा माई नेटवर्क, और जैसे यहाँ पर आप माई नेटवर्क में जाएंगे, यहाँ पर आपको हर एक चीज़ देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप एक चीज़ और यहाँ पर आप गौर कीजिए कि जो हमारे पास जो भी डिवाइस इस समय पेयर हैं या पेयर जो हो चुकी हैं, तो उनकी कैटेगरी कितनी है। जैसे यहाँ पर अगर आप हमारे पास देख रहे होंगे तो यहाँ पर हमारे पास बहुत सारी जो डिवाइस हैं ये इसके अंदर पेयर हैं और बहुत सारी जो डिवाइस हैं वो पेयर नहीं हैं। तो कभी-कभी होता क्या है कि जो हमारी लिस्ट होती है, जैसे 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाला है फ्रिक्वेंसी बैंड या फिर 5 गीगाहर्ट्ज़ वाला जो फ्रिक्वेंसी बैंड है, उसके अंदर बहुत सारे डिवाइस कनेक्ट हो चुके होते हैं, तो उसकी लिस्ट फुल हो जाती है और वो आ, न्यू कनेक्ट नहीं कर पाता है। लेकिन ये पूरा कोई 100% मैं इस पर श्योर नहीं हूँ, तो ये आप एक बार इसको कंफर्म कर लीजिएगा कि आपके में ऐसा तो नहीं है कि लिस्ट आपकी फुल हो चुकी है या ये होता है या नहीं होता है। फ़िलहाल यहाँ पर जैसे आपका जो डिवाइस पहले जो कनेक्ट थी और अभी वो कनेक्ट नहीं है, उनको आपको हटा देना है। और बाकी दोस्तों इसके अंदर कुछ है नहीं। अब मैं आपको लिए चलता हूँ Jio माई Jio के अंदर। माई Jio को आपको डाउनलोड कर लेना है। तो दोस्तों जैसे ही आप माई Jio एप्लीकेशन को खोलेंगे, यहाँ पर आपका सबसे नीचे क्लिक किया आ रहा है माई Jio और यहाँ पर है माई डिवाइस। तो माई डिवाइस पे आपको ओके करना है और जैसे ही आप माई डिवाइस पे ओके करेंगे तो इस तरीके से आपका इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ये हमारे पास दो अलग अलग बैंड है, 2.4 गीगाहर्ट्ज़, 5 गीगाहर्ट्ज़। आप एक काम और कर सकते हैं कि यहाँ पर आपको दोनों का अलग अलग नेम करना है और दोनों का आपको अलग अलग पासवर्ड करना है। पासवर्ड एक या दो अक्षर आप चेंज करें, क्योंकि हो सकता है कि अब आप भी भूल जाएं। तो अलग अलग दोनों चीज़ें आपको यहाँ पर एक बार करके देख लेनी है। आ, क्या पता आपका 2.4 गीगाहर्ट्ज़ काम कर जाए और 5 गीगाहर्ट्ज़ काम कर जाए। तो दोस्तों इस तरीके से आप इसमें सुधार कर सकते हैं। अगर आपके में कोई भी प्रॉब्लम है, अगर आपका 2.4 गीगाहर्ट्ज़ काम नहीं कर रहा है, 5 गीगाहर्ट्ज़ काम नहीं कर रहा है, या वाईफाई 6 नहीं काम कर रहा है, या फिर आपका नेटवर्क आ तो रहा है लेकिन आपका नेटवर्क चल नहीं रहा है, मतलब आपका वाईफाई इंटरनेट चला नहीं रहा है, तो इस तरीके की आप बेसिक सेटिंग कर सकते हैं। जब आप ये सारी सेटिंग्स कर लें तब आपके पास सिर्फ एक ही विकल्प बचता है, या तो आप फैक्ट्री रीसेट कर दें या फिर उसको जो मैंने आपको एक शुरुआत में बटन बताई थी आपको उस बटन को आपको दबा के हार्ड रीसेट कर देना है। तो दोस्तों दोनों ही तरीके से आपका जो air fibre होगा, जो air fibre का जो बॉक्स आपको मिला है वाईफाई वाला, वो बिल्कुल डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे चला जाएगा। डिफ़ॉल्ट सेटिंग का मतलब ये है जो कंपनी से सेटिंग्स आती हैं उसी सेटिंग्स पे वो हो जाएगा। उसके बाद आपको कनेक्ट कर लेना है। अगर इसके बाद भी आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो फिर आपको कस्टमर केयर से सपोर्ट लेना चाहिए। हो सकता है कि जो आपका बैंड लगा हो उसके अंदर आपका 2.4 गीगाहर्ट्ज़ या 5 गीगाहर्ट्ज़ या जो आपकी वाईफाई वाली जो चिप लगी है वो सही से वर्क ना कर रही हो। दोस्तों जैसे कि आप फ़ोन में देखते हैं कि बहुत बार क्या होता है कि हमारा ब्लूटूथ नहीं काम करता या हमारा कैमरा नहीं काम करता है या हमारा माइक या हमारा स्पीकर नहीं काम करता है, तो इसका मतलब ये नहीं होता कि पूरा jio फाइबर से रिलेटेड मैं बहुत सारे वीडियोस बना भी चुका हूँ, आगे भी मैं दो चार वीडियो और भी बनाऊँगा।
तो दोस्तों फ़ोन बेकार।
तो अगर आपका कोई सवाल हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका भी जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।